हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज लेके आए हैं हम लोग स्पेशली पोरीफेरम पूरा Phylum देखेंगे। इसके पहले वाले में हमने देखा था पूरा पूरा प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा को हमने डील कर लिया था, उसका वीडियो हमने प्लेलिस्ट में लगा दिया है, नोट्स भी दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। इस क्लासेस में हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे और डिटेल करेंगे कि पोरीफेरा के जो एनिमल्स होते हैं उनकी बॉडी स्ट्रक्चर्स कैसे होती है एंड बॉडी स्ट्रक्चर के साथ और जो बाकी क्राइटेरिया है वो कैसे कवर करता है। यानी ये कह सकते हैं कि पोरीफेरा का कंप्लीट जो कैरेक्टर्स है इस वीडियो में कवर हो जाएगा। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आपको पता है कि पिछले आ, प्रोसेस के जैसे इस प्रोसेस में भी आपसे यही कहेंगे कि इस ऐप को अधिक से अधिक शेयर करिए, बच्चों को बताइए कि हमारे लिए हमारे जो क्लासेस है बीएससी और एमएससी की लगातार वो रिटर्न मोड में चल रही हैं, लगातार चल रही है रिपीट मोड में। तो आप सभी लोगों को बताइएगा कि क्लासेस सही टाइमिंग से वीडियो एंड मटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं। अभी आपको मैंने टेस्ट भी दे रखा है, तो अभी आप सेल बायोलॉजी वाले को तीन टेस्ट हमने दे रखा है, एक मॉक टेस्ट रखा है, ठीक, और दो हमने सेल बायोलॉजी के टेस्ट दे रखे हैं, मतलब दो सौ क्वेश्चन आपको दे दिए गए हैं। तो दो सौ क्वेश्चन को सेल बायोलॉजी का पूरा पूरा कवर कर लेंगे हम। अभी नॉन कॉर्डेट्स का आपको दो सौ क्वेश्चन और देंगे, आप उसको टेस्ट में प्रैक्टिस कर लीजिएगा टू अटेम्प्ट के साथ, मतलब दो अटेम्प्ट मिलेगा, दो बार आप सही तरीके से प्रैक्टिस कर लेंगे। एग्जाम परस्पेक्टिव से देखें तो काफी ज्यादा बेहतर होने वाला है। चलते अपने Phylum पोरीफेरा को देख लेते हैं। देखो स्टूडेंट, जब बात होती है Phylum पोरीफेरा की, क्या Phylum पोरीफेरा की जब बात होती है सबसे पहले क्या देखते हैं यहाँ पे हम लोग स्पंज के बारे में बात करते हैं, ठीक, किसके बारे में? स्पंज। जितने भी हमारे स्पंज होते हैं, सारे सारे जो स्पंज होते हैं वो पोरीफेरा Phylum के अंतर्गत आते हैं। ये लाइन आप माइंड में रखना। तो अब बात यह बात आती है भैया स्टडी कैसे करेंगे, तो देखो जो पोरीफेरा का जो स्टडी होती है उस वाले ब्रांच को हम लोग कहते हैं पैराजूलॉजी। क्या बोलते हैं? पैराजूलॉजी। तो भैया एक नंबर के क्वेश्चन के साथ नहीं, एक एमसीक्यू तो यहां से भी बन सकता है कि बताओ कि जो पोरीफेरा के एनिमल्स हैं उनकी स्टडी किस ब्रांच में करते हैं, तो पैराजूलॉजी के अंतर्गत करते हैं। ये लाइन आपके दिमाग में हर समय होनी चाहिए कि मैंने क्लास अटेंड किया था तो ये पॉइंट्स हमको देखने के लिए मिल गया था। बात करें यहां पे नंबर फर्स्ट कैरेक्टर्स की, तो नंबर फर्स्ट हमारे पास आता है कि सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। मतलब ये कह रहा है कि इसकी बॉडी की जो ऑर्गेनाइजेशन होगी वो प्रोटोप्लाज्मिक से थोड़ा सा डेवलप होगा। प्रोटोप्लाज्मिक ऑर्गेनाइजेशन से डेवलप होने के बाद हमारा बनता है सेल लेवल ऑर्गेनाइजेशन। ऐसा मैंने पहले वीडियो में बता रखा है, आपने एनिमल वाला पूरा कैरेक्टर देखा होगा। तो इस पॉइंट्स को हमने पांचों ग्रेड सिस्टम्स आपको अपलोड किया था, वो आपके प्लेलिस्ट में आप देख लीजिएगा, ठीक। तो यहां पे कोशिकीय स्तर का बनावट देखने के लिए मिलेगा। अब बात करते हैं भैया कैसा होगा, ये सेसाइल्स होते हैं यानी अलग-अलग होते हैं, लेकिन किसी न किसी स्पेशली अटैच, यानी ये जो रॉक्स होते हैं, जितने भी चट्टाने होती है, चट्टानों से अटैच्ड होते हैं, मतलब जो इनकी होस्ट बॉडी होती, मतलब इनकी बॉडी जो होती है किसी होस्ट सबस्ट्रांस से अटैच होती है, इसलिए क्योंकि यहां पे लोकोमोटरी ऑर्गन देखने के लिए नहीं मिलता है। ठीक, अब बात करते हैं स्पेशली कहां कहां, दो कंडीशन देना, ये सारे के सारे मैराइनल होते हैं, समुद्र में रहेंगे, लेकिन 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 यहां पे एक ऐसा भी इन, और कह सकते हो एक्सेप्शन है या फिर जो भी इंपॉर्टेंट है, जो हमारा स्पॉन्जिला होता है वो फ्रेश वाटर में रहता है। तो भैया एक क्वेश्चन तो यहां से भी एमसीक्यू बन जाएगा। क्या बनेगा? एक क्वेश्चन एमसीक्यू कैसे बनता है? बोलता है कि फ्रेश वाटर में रहने वाले जो एनिमल्स हैं, पोरीफेरांस हैं, उनकी बात करिए तो फ्रेश वाटर में केवल स्पॉन्जिला रह रहा है, ये लाइन याद होनी चाहिए। अब बात करती है कैसा होगा बेटा, ये सारे सारे एसिमेट्रिकल कंडीशंस को रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे? एसिमेट्रिकल कंडीशंस और सममिति रिप्रेजेंट करेंगे, लेकिन यहां पे जो ल्यूकोसोलेनिया है एंड साइफा है उसको छोड़ के, तो साइफा एंड जो ल्यूकोसोलेनिया होते हैं वो सिमेट्रिकल कंडीशंस को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी यहां से भी एक आईएमपी बनेगा। देखो पूरा आईएमपी का सीरीज उठा के लाया हूं। ठीक, अब बात करते हैं भैया कैसा होगा, ये डिप्लोब्लास्टिक होंगे। कैसे होंगे? डिप्लोब्लास्टिक होंगे। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है कि एक तो हमारे पास एक्टो लेयर होगा और दूसरा हमारे पास यहां पे इंडोडर्म होगा। तो एक्टोडर्म और इंडोडर्म दो डर्म यहां देखने को मिलेंगे। एंड आगे बोलता क्या है, जो ये जो बॉडी वॉल होगी, बॉडी यानी पीछे का जो बनावट होगा, क्या होगा, जो किनारे किनारे का बनावट होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डर्मल लेयर बोलते हैं। यानी ये किसका पाया जाएगा, ये स्पेशली पाए जाएंगे यहाँ पे हमारे पास डर्मल लेयर पाए जाएंगे। क्या? डर्मल लेयर पाए जाएंगे, जो किसके बने होंगे, हम इन्हें पिनेकोडर्म भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हो इसको, इसको हम लोग नाम दे सकते हैं क्या, पिनेकोडर्म। क्या? पिनेकोडर्म भी बोल सकते हैं। कोई डाउट किसी को नहीं होना चाहिए। आगे एंड अंदर की तरफ, यानी अंदर की तरफ गॉस्ट्रल लेयर होता है भैया। अंदर मतलब इसके जो अंदर वाली कहानी है, अंदर वाली कहानी में क्या पाया जाएगा, गास्ट्रोडर्मल होगा, जिनको हम लोग स्पेशल क्या बोलते हैं, चैनोडर्म के नाम से जानते हैं। ठीक, तो ये लाइन याद रखना, गास्ट्रोडर्म कहां पे है, अंदर की ओर, एंड डर्मल लेयर यानी पिनेकोडर्म कहां है, बाहर की ओर। और इन दोनों, दोनों लेयर के बीच में in a vitamin two layers is non cellular, यानी नॉन सेलुलर हमारे पास एक लेयर पाया जाएगा जिसको हम लोग मीजल लेयर कहते हैं। क्या? मीजल लेयर कहते हैं। तो भैया यहां पे म्यूकस का चिपचिपा मटेरियल कहीं ना कहीं भरा हुआ देखने के लिए मिल जाएगा दोनों लेयर के बीच में। ठीक, अब बात करते हैं स्कल्टन यानी हड्डी उड्डी होगा कि नहीं। तो स्कल्टन देखो कैसा होगा, कैल्शियम कार्बोनेट का, ये बना लेना पीपीटी में।
यहाँ पे नोट्स में थ्री छूट गया है, तो कैल्शियम कार्बोनेट यानी सी ए सी ओ थ्री पाया जाएगा। एंड उसके साथ साथ सिलिका भी मिलता है, तो सिलिका का फार्मूला आप जानते होंगे एस आई ओ टू, तो एस आई ओ टू ये भी मिल जाएगा। स्पिक्यूल्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे, किसके, यहाँ पे उनके बॉडी में पाया जाता है स्पॉन्जिन फाइबर। एक एमसीक्यू यहां से भी क्या मिलेगा, स्पॉन्जिन फाइबर्स देखने के लिए मिल जाएंगे किसी किसी बॉडी में, और कहीं कहीं आपको एब्सेंट भी दिखाई देंगे। अब बात करते हैं कैनाल सिस्टम्स की। जो कैनाल सिस्टम इनके बॉडी में देखने को मिलता है वो कैसे मिलता है कि कैनाल सिस्टम ढेर सारे होते हैं। कैसे होते हैं, ढेर सारे होते हैं, ठीक, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ढेर सारे हमको न्यूमरस पोर दिखाई देते हैं बॉडी सरफेस पे। क्या, बॉडी सरफेस पे, यानी ऐसी बॉडी होगी, क्या होगी, ऐसी बॉडी होगी, इस पे ढेर सारे क्या दिखाई देंगे, पोर दिखाई देंगे। क्या दिखाई देंगे, पोर दिखाई देंगे। इसी पोर को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑस्टिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑस्टिया बोलते हैं। तो ये न्यूमरस हो सकते हैं भैया। ये करता क्या है, ये बोल रहा है कि for inflow of water in body direction, मतलब कि स्पेशली कि हमारे पास जो वाटर होते हैं वो बॉडी के अंदर की तरफ जाते हैं, यानी बॉडी के अंदर की तरफ जब वाटर जाते हैं कहां से, ऑस्टिया से। एंड बोल रहा है कि and a single large opening osculum, मतलब यहां पे ऑस्कुलम पाया जा, कहां पे, बड़ा सा यहां पे हमारे पास दूसरे नंबर पे ऑस्कुलम मिलेगा। ये करता क्या है, ये वाटर को बाहर की ओर निकालता है। तो अंदर वाटर किसके द्वारा, वाटर जाएगा ऑस्टिया द्वारा, बाहर किसके द्वारा जाएगा, ऑस्कुलम द्वारा। तो दोनों पॉइंट्स को आप सही तरीके से इसको याद करेंगे, दोनों पॉइंट्स को सही तरीके से याद करेंगे, कोई डाउट्स नहीं होने चाहिए, ठीक। अब उसके बाद कहता क्या है स्टूडेंट्स, बोलता है कि through which water come out of body, है ना, कम आउट the body, यानी बॉडी से वाटर को जो निकालने वाला काम होता है वो ऑस्कुलम करता है, और बॉडी के अंदर वाटर लाने वाला जो काम होता है वो कौन करेगा, स्पेशली ऑस्टिया करती है। बात पक्की। चलो आगे देखो, आगे करता क्या है, canal system help the sponge in nutrition. भैया जो कैनाल सिस्टम है इनके बॉडी में वो भोजन करने में यानी न्यूट्रिशन, पोषण करने में भी हेल्प करती है, और उसके साथ साथ रिस्पायरेशन, श्वसन करने में भी हेल्प करेगी, एंड इतना ही नहीं एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन करने में भी हेल्प करती है। रुको रुको रुको, और यहां पे रिप्रोडक्शन यानी जनन करने में भी हेल्प करती है। तो आपको ये याद होना चाहिए कि हमारी जो कैनाल सिस्टम्स होती है वो न्यूट्रिशन में, वो रिस्पायरेशन में, और वो हमारे एक्सक्रीशंस में एंड रिप्रोडक्शन में, ऐसे कह सकते हो कि हमारी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हैं हमारे स्पॉन्ज के, वो ज्यादा मटेरियल कवर करता है हमारा पूरा पूरा यहां पे कैनाल सिस्टम। चलते हैं आगे, इतना आपको पॉइंट क्लियर हो गया होगा।
आगे चलते हैं तो देखते हैं ये क्या, क्या है स्टूडेंट्स यहाँ पे कि जो है कैनाल सिस्टम्स होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं ना। बहुत इंपॉर्टेंट रोल भी है यहाँ पे। कैसे होते हैं? थ्री टाइप्स के हमारे कैनाल सिस्टम्स होते हैं, जिसमें पहला है हमारा एस्कॉन। क्या है? एस्कॉन। एस्कॉन सबसे सिंपल होता है। क्या होता है? सबसे सिंपलेस्ट आपके कैनाल सिस्टम एस्कॉन होते हैं। कहां पाया जाएगा? लिकोसोलेनिया जो हमारा एनिमल, एनिमल है उसके बॉडी में कैनाल सिस्टम जो होता है वो कैसा पाया जाता है? एस्कॉन जैसा पाया जाता है, काफी सिंपल पाया जाता है। तो भैया देख लेते हैं क्या बोल रहा है। बोल रहा है कि ऑस्टिया में वाटर आएगा, ठीक, फिर कहां जाएगा? फिर स्पंजोसील में जाएगा, स्पंजोसील से ऑस्कुलम के अंतर्गत चला जाएगा। जो ऑस्कुलम होता है वो एनस जैसा काम करता है और जो ऑस्टिया होता है वो माउथ जैसा काम करता है। ठीक, आ जाओ इधर फिगर के पास, फिगर में आओ, हलचल कराएं। देखो भैया ये जो पोर छोटे छोटे दिखाई दे रहे हैं, छोटे छोटे जो पोर दिखाई दे रहे हैं, ये इस पोर को हम लोग क्या बोलते हैं? इस पोर को हम लोग स्पेशली नाम दे देंगे ऑस्टिया। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? ऑस्टिया बोलते हैं। तो जितने ये पोर दिखाई दे रहे हैं, सारे के सारे जो पोर है यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट न्यूमरस टाइप के, मतलब एक से अधिक, न्यूमरस मतलब बहुत सारे, अनेकों, ठीक, जो अनेकों पोर दिखाई दे रहे हैं वो क्या है? ऑस्टिया है। तो भैया ये ऑस्टिया यहाँ पे दिख रहा है। अब बात करते हैं स्पंजोसील क्या है। स्पंजोसील स्पंज की कैविटी होती है। क्या होती है? स्पंजोसील स्पंज की कैविटी होती है, यानी ये बीच में जो खोखला भाग पूरा दिखाई दे रहा है ये क्या है? कैविटी है। ठीक, अब यहाँ पे हमारे, आ, क्या यहाँ पे कैनकोसाइट्स, ठीक, इसको कोनोसाइट्स भी बोलते हैं, कोनोसाइट्स देखने मिलते हैं। तो ये जो आपके ब्राउन कलर का दिखाई दे रहा है ये क्या है? कोनोसाइट सेल्स हैं। क्या है? कोनोसाइट सेल्स हैं। ठीक, स्पेशली ऊपर की ओर क्या दिख रहा है? ऑस्कुलम दिख रहा है। ये ऑस्कुलम क्या करेगा? इसी के थ्रू वाटर क्या होगा? बॉडी के बाहर जाएगा, और ऑस्टिया के थ्रू यानी यहां से जो वाटर होगा वो क्या जाएगा? वाटर अंदर की ओर आएगा। तो बहुत सिंपल फिगर हमारे पास होता है। दूसरे नंबर की बात करते हैं। दूसरे नंबर पे हमारे पास क्या है? एस्कॉन। आपको पिक्चर थोड़ा सा क्लियर नहीं होगा, हम थोड़ा सा लाइट कम कर रहे हैं। चलिए आइए इस पिक्चर्स के साथ हम लाइट, अ, कम कर दिया गया, आप देख सकते हैं। एस्कॉन की बात करते हैं, यहाँ पे एग्जांपल हमारे पास एस्कॉन ही आ जाता है। क्या एग्जांपल एस्कॉन ही आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या देखना है स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमको ये देखना है कि ये स्पेशली जो कैनाल सिस्टम्स होते हैं काफी डिफरेंट होते हैं, और यहाँ पे अलग अलग कैसे एक्जोपिनेकोडर्म, क्या यहाँ पे एक्जोपिनेकोडर्म और इंडोपिनेकोडर्म पाए जाते हैं। क्या इंडोपिनेकोडर्म और एक्जोपिनेकोडर्म यहाँ पे देखने मिलते हैं। नया यही चीज है, जो एक्जोपिनेकोडर्म होता है वो line of the body surface, यानी line of the body surface पे देखने मिलेगा। एंड जो इंडोपिनेकोडर्म होते हैं वो कहाँ मिलेगा? Line in the इनकरेंट कैनाल, यानी अंदर का जो इनकरेंट कैनाल होता है वहां पे देखने मिलेगा। तो बेसिक चीज आपको क्या याद रखना है यहाँ पे, एक्सोपिनेकोडर्म याद रखना कहां पे होता है, बॉडी सरफेस पे होता है। और जो इंडोपिनेकोडर्म होता है वो कहां पे, इंडोपिनेकोडर्म की जो लाइन होगी वो कहां होगी, इनकरेंट कैनाल के अंतर्गत देखने के लिए मिलेगी। भैया प्रोसेस क्या है इसका, प्रोसेस आप पिक्चर में देखेंगे, उसके पहले हम यहां देखा ऑस्टिया में सबसे पहले वाटर जाएगा, ऑस्टिया से वाटर इनकरेंट कैनाल में जाएगा, ठीक, कैसे, इनकरेंट कैनाल में, ठीक। इनकरेंट कैनाल जो होता है वो पिनेकोडर्म का बना होता है। उसके बाद प्रोसोपाइल में जाएगा, प्रोसोपाइल से रेडियल कैनाल में जाएगा। जो रेडियल कैनाल होते हैं वो फैजिलेटेड सेल्स होते हैं किसके, कैनकोडर्म के, ठीक। आगे ये एपोपाइल में जाएगा, एपोपाइल से यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एग्ज करंट कैनाल देखने को मिलेगा। एज करंट कैनाल से यहाँ पे इन करंट ऑस्टिया के बाहर जाएगा वाटर, पूरा वाटर। फिर उसके बाद स्पंजोसील जो बीच में ये कैविटी दिखाई दे रही है, इस कैविटी में वाटर चला जाएगा। इसको हम लोग common to the, common to all sponge, यानी सारे स्पंज में देखने मिलता है क्या, स्पेशल पैरागैस्ट्रिक कैविटी या यहाँ पे स्पंजोसील बोलते हैं। तो पैरा कैविटी कभी आए कि पैरागॉस्ट्रिक कैविटी कहाँ होता है, तो आपको हर समय याद होना चाहिए कि ये कहाँ पाया जाएगा। ये सारे के सारे स्पंज में हमारे पास एक कैविटी होता है जिसे हम पैरागैस्ट्रिक कैविटी या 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 पैरागैस्ट्रिक कैविटी या स्पेंजोसील कहते हैं। फिर उसके बाद जो वाटर होगा वो हमारा कहाँ निकलेगा, ऑस्कुलम जाला, जिसको उसको मियोसाइट सेल्स का बना होता है। कैसे, मियोसाइट सेल्स, यानी एक एमसीक्यू तो यहां से भी बन जाएगा। मियोसाइट सेल्स से ये डिजाइन होता है। बात करते हैं पिक्चराइजेशंस की, तो पिक्चर में क्या दिखाई दे रहा है स्टूडेंट्स, सबसे पहले वाटर कहाँ जाएगा, हमारे पास ऑस्टिया के पास जाएगा। ऑस्टिया देखो क्या बोल रहा है, इन करंट कैनाल, ठीक, कैसा है, इन करंट कैनाल के पास वाटर चला गया, यहां से वाटर अंदर की ओर भागेगा। अब वाटर अंदर घुसा, वाटर जैसे अंदर जाएगा कहाँ जाएगा, इन करंट कैनाल के पास प्रोसोपाइल में जाएगा। प्रोसोपाइल से होते हुए देखो प्रोसोपाइल है, ये छोटा छोटा जो गड्ढा दिखाई दे रहा है, ये छोटा छोटा जो डॉट कटा है बीच बीच में, वो क्या है, वो हमारा प्रोसोपाइल है। प्रोसोपाइल से रेडियल कैनाल, यानी ये जो दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये जो दिखाई दे रहा है क्या है, ये ध्यान से देखना, ये क्या है, ये हमारे रेडियल कैनाल है, ये हमारा रेडियल कैनाल पाया जा रहा है। उसके बाद रेडियल कैनाल से एपोपाइल में जाएगा। एपोपाइल मतलब ये बीच वाला जो ये थोड़ा सा हिस्सा है, ये ये दिखाई दे रहा है, ये ये हमारा एपोपाइल है। एपोपाइल से हमारा एक्जोकरेंट, एक्जोकरेंट किसको बोलते हैं, ये जो हिस्सा पूरा दिखाई देता है ये वाला और ये वाला, ये वाला बाहर की ओर, इसको हम लोग एक्जोकरेंट कहते हैं। एक्जोकरेंट में पूरा बॉडी में चला जाएगा, इसको बॉडी कैविटी बोलते हैं, या फिर हम लोग क्या बोलते हैं, पैरागैस्ट्रिक कैविटी बोलते हैं। पैरागैस्ट्रिक कैविटी से हमारे पास वाटर ऊपर की ओर आएगा, यानी हमारा ऑस्कुलम होगा, ऑस्कुलम से वाटर बाहर की ओर बाहर में निकल जाएगा। ठीक, ऐसी होती है कुछ कहानी। अब बात करते हैं अगले नंबर पे, हमारे पास क्या आता है, ल्यूकॉन। क्या आता है, ल्यूकॉन, नंबर थर्ड। नंबर थर्ड में देखेंगे काफी कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर्स होते हैं, जो हमारा स्पॉन्जिला होता है। क्या होता है भैया, स्पॉन्जिला होता है वो ल्यूकॉन को कवर करता है। यहाँ पे जो कैनाल सिस्टम्स होते हैं वो काफी थिकनेस जो होती है, इसकी जो वॉल होती है, दीवारें होती है, उनकी थिकनिंग ऑफ वॉल, ठीक, काफी थिकनिंग देखने को मिल जाएगा। एंड आगे क्या बोलता है, स्पेशली इनमें हमको मीजोकाइम देखने को मिलता है। क्या? मीजोकाइम देखने के लिए वॉल के अंदर मिल जाएगा। बढ़िया बात, ठीक है भैया। पहले क्या पाया जाएगा, ऑस्टिया होगा या वाटर पहले ऑस्टिया में आएगा, यानी जो पोर दिखाई दे रहा है इस पोर को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑस्टिया बोलते हैं, ठीक, क्या बोलते हैं, ऑस्टिया बोलते हैं। ऑस्टिया से वाटर कहाँ जाएगा, हमारे इनकरेंट कैनाल के अंदर का जाएगा। कहाँ पे, इनकरेंट कैनाल में जाएगा। इनकरेंट कैनाल से प्रोसोपाइल से होता हुआ, जो ये प्रोसोपाइल से ये पोर दिखाई दे रहा है, पोर से होता हुआ कहाँ पे, फैजिलेटेड चैम्बर। ये जो, ये जो चैम्बर दिखाई दे रहा है ये कैसा होता है, ये पूरा पूरा ऐसे आपको देखने को मिलेगा, एक चैम्बर होगा, उसको फैजिलेटेड चैम्बर बोलते हैं, ठीक। क्या फैजिलेटेड चैम्बर देखने को मिलेगा, ठीक। बात तो ठीक नहीं लगी भैया, ये ठीक नहीं बन पाया, ठीक। कैसा, ये हमारा एक ऐसा होगा और इसके बॉडी के अंदर ऐसे ऐसे पॉइंट्स होंगे और इसमें ढेर सारे फैजिला पाए जाएंगे, ठीक। क्या पाए जाएंगे, फैजिला पाए जाएंगे। ये स्ट्रक्चर आपको यहाँ दिख रहा होगा, ठीक। इसको फैजिलेटेड बोलते हैं, ठीक। ये मॉडिफाई हो रहा था किसका, रेडियल कैनाल का। तो एमसीक्यू यहाँ से क्या बन सकता है, यहाँ से पूछा जा सकता है कि भैया बताओ कि जो हमारा स्पंज होते हैं उनमें हम लोग रेडियल कैनाल के मॉडिफिकेशंस के बाद कौन सा स्पेशली स्ट्रक्चर बनता है। तो आपको याद होना चाहिए कि फैजिलेटेड चेम्बर का फॉर्मेशन होता है। आप यहाँ पे एपोपाइल है, आपको एपोपाइल दिख रहा होगा। ये जो लास्ट वाला स्ट्रक्चर होता है ये इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको एपोपाइल बोलते हैं। क्या, एपोपाइल बोलते हैं। एपोपाइल एक्जोकरंट, जो यहाँ पे क्या है, एक्ज करंट कैनाल है, मतलब लास्ट वाला जो हिस्सा एकदम पाया जाएगा ये क्या है, एक्ज मतलब एक्जो कैनाल है, बाहर की ओर कैनाल है। उसके बाद लास्ट में हमारा क्या है, स्पेशल। यहाँ पे आप देखेंगे तो एक चीज आपको कम मिलेगा हमारे पास कि यहाँ पे जो कैविटी होती है वो काफी सक्रिय हो जाती है। क्या, कैविटी काफी सक्रिय होती है, यानी कह सकते हो कि कैविटी एब्सेंट जैसी दिखती है, ठीक। और जो यहाँ पे क्या वाटर जो होगा बाहर की तरफ यहाँ से निकाल दिया जाएगा, ठीक। आगे देखते हैं थोड़ा सा बेसिक चीज। बेसिक चीज में देखें अगला पॉइंट्स, यहाँ पे हमारे पास क्या है, रगन की बात कर रहा है। ये क्या भैया है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे क्या होते हैं स्पेशल, इनको बोलते हैं क्या, ये स्पेशली ऐसे बॉडी स्ट्रक्चर्स होते हैं। क्या होते हैं, ऐसे बॉडी स्ट्रक्चर्स होते हैं। इन बॉडी स्ट्रक्चर्स को लिक्विनाइड कंडीशंस is derived या डेराइव कह सकते हो, derive form a larva stage called, ठीक। कि हमारे पास जितने भी हमारे स्पोंजिया होते हैं या डेमोस्पेंजिया होते हैं, डेपो डेमोस्पेंजिया में देखने को मिलता है क्या हमारे पास लिकोनॉइड कंडीशंस जो लार्वा बनाता है, क्या बनाता है, लार्वा बनाता है, ठीक, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, रहगन के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं, रहगन के नाम से हम लोग इसको जानते हैं। तो ये चीज आप याद रखना, हम थोड़ा सा कलर और कॉम्बिनेशन ठीक कर लें, ठीक। अब उसके बाद क्या बोल रहा है, बोल रहा है the canal system. ध्यान देना, जो कैनाल सिस्टम्स होते हैं वो हमारे लार्वा स्टेज में देखने के लिए नहीं मिलते। तो बता देना, कभी बोलेगा जो कैनाल सिस्टम एब्सेंट कहाँ होंगे, जब हमारे स्पंज का लार्वा बनता है वहां पे कैनाल सिस्टम एब्सेंट होते हैं, ठीक। आगे बोल रहा है लेकिन हमारे पास जो हमारे एडल्ट स्टेज होते हैं, एडल्ट स्टेज में हमारे पास कैनाल सिस्टम देखने के लिए मिल जाता है। ये चीज यहाँ पे हाइपोपोड्स के बेसिस पे डिजाइन किया गया है और यहाँ पे स्पंजोसील भी हमको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक। कैसा, स्पंजोसील भी देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। कोलमिया इसका बेस्ट एग्जांपल है। तो अब इसको कर लीजिएगा। डाइजेशन बढ़ते हैं। डाइजेशन का जो होता है फिल्टर फीडिंग होता है, यानी ये चेकआउट करके किसी को खाएंगे। And take a food in the form of bacteria, यानी बैक्टीरिया और जो हमारे क्या होते हैं प्रोटिस्टा होते हैं, तो प्रोटिस्ट और जो बैक्टीरिया होते हैं उनसे इनका न्यूट्रिशन होता रहता है भैया। आगे देखो डाइजेशन जो होता है वो इनसाइड फूड वैक्यूल, ठीक, कैसा इनसाइड मतलब फूड वैक्यूल के अंदर होगा। एंड यहाँ पे क्या पाया जाएगा, यहाँ पे बोलते हैं इंट्रासेलुलर डाइजेशन देखने को मिल जाएगा। और स्पेशली यहाँ पे देखें तो हमारे पास जो फूड है, क्या है, फूड is done storage in हमारे पास किसका, यहाँ थियोसाइट सेल्स होते हैं। क्या होते हैं, थियोसाइट सेल्स होते हैं जो फूड को इकट्ठा कर सकते हैं या खत्म करने का काम करते हैं, यानी डाइजेस्ट करने का काम करते हैं, ठीक। रिस्पायरेशन कैसा होगा, through body surface, body surface द्वारा होता है, डिफ्यूजन मेथड द्वारा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे सर्कुलेशन, सर्कुलेशन बोल रहा है कैसे पाया जाएगा, हेल्प होगा किसका, अमीबोसाइट सेल्स, यानी इनके बॉडी में अमीबोसाइट सेल्स होते हैं, या हमको मिल जाएंगे क्या, स्पेशल ट्रोफो बोलते हैं इसको, क्या हमको ट्रोफोसाइट्स मिल जाते हैं। और ये ट्रोफोसाइट्स जो होते हैं अलग-अलग वेरिएंट होते हैं, इनके अलग-अलग वैरायटीज होती हैं। किस लिए, क्योंकि अमीबाइड सेल्स क्या करते हैं, अपने स्ट्रक्चर्स को चेंज करते रहते हैं, इसलिए अलग-अलग कैटेगरी में रिप्रेजेंट होते हैं, ठीक। आगे बात करते हैं यहाँ पे एक्सक्रेशंस की। एक्सक्रेशंस होगा भैया किसका, ये अमीनोटेलिक होते हैं। अमीनोटेलिक मतलब यू, ये अमोनिया का सिक्रेशन करेंगे, ठीक, किस कंडीशंस में, लिक्विड कंडीशंस में, ठीक। आगे देखो यहाँ पे नर्वस सिस्टम, नर्वस सिस्टम क्या बोल रहा है, only phylum in animal kingdom without any nervous system, यानी भैया यहाँ पे क्या कि ये एक ऐसा ही phylum है, ठीक, केवल पोरीफेरा ही एक ऐसा phylum है पूरे एनिमल किंगडम में जिसमें नर्वस सिस्टम देखने के लिए नहीं मिलता। यानी तो एक एमसीक्यू तो यहां से भी आपका बनता ही है, बनता है। ध्यान देना, मैं बता रहा हूं, इतना एमसीक्यू बताया हूं कि आपको बीएससी एमएससी के एग्जामिनेशंस में इससे ज़्यादा कभी पूछ ही नहीं सकता। बहुत मेहनत लगता है छोटे छोटे टॉपिक को कलेक्शन करके लाना और आपको टू the points दे देना, ठीक। आप प्यार भी देते हो उसके लिए आपका शुक्रिया है, ठीक। आगे देखो रिप्रोडक्शन की बात कर लेते हैं भैया, रिप्रोडक्शन भी देखने को मिल जाएगा, ठीक। कैसा होगा रिप्रोडक्शन, यहाँ पे इंटरनल बडिंग देखने को मिलता है, इंटरनल बडिंग होगा, वहाँ पे, अ, जेम्यूल का फॉर्मेशन होता है, तो ये भी देखो इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू यहाँ से भी बन सकता है। एंड हमारे पास मिलता क्या है, ठीक।
अनफेवरेबल कंडीशन कब होगा भैया ये सब? ये सब अनफेवरेबल कंडीशन में होता है, लेकिन जो स्पंज होता है also have a great power of क्या? रीजनरेशन। भैया इनमें पुनरुद्भवन की क्षमता बहुत अच्छी होती है, बहुत अच्छे तरीके से ये काम कर रहे होते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास क्या है, यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहा है, कैसा होते हैं ये, हर्माफ्रोडिटिक होते हैं। हम हर्माफ्रोडिटिक, देखो हर्माफ्रोडिट के मतलब क्या है स्टूडेंट्स कि यहाँ पे मेल एंड फीमेल, जब भी हर्मा और हेट्रो आता है, हर्मा का मतलब होता है सेम और हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट डिफरेंट, यानी मेल एंड फीमेल जैसे होंगे यहाँ पे सेम कंडीशंस में होंगे, ठीक। ये बोलते हैं मोनोसियस होते हैं, ठीक, मोनोसियस या बाइसेक्सुअल बोल सकते हो, ठीक। कभी कभी ये मोनोसेक्सुअल यानी अलग अलग होंगे, ठीक। बोलता क्या आगे, बोथ एनिमल मतलब मेल एंड फीमेल, मम्मी और पप्पा जैसे होंगे वो same organism, in the same organism, एक के जैसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक। इनमें और क्या मिल जाएगा, आर्चियोसाइट सेल्स होते हैं जो प्रोड्यूस करते हैं किसको, गोनाड को। तो एक तो एमसीक्यू यहां से बनेगा कि हमारे पास जो गोनाड का फॉर्मेशन होता है किसके द्वारा होता है, आर्चियोसाइट्स के द्वारा होता है। इसको याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे they show internal cross fertilization, भैया जो स्पंज होते हैं वो इंटरनल मतलब आंतरिक सिक आंतरिक निषेचन की एक्टिविटी को दिखाते हैं, तो इंटरनल क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक, because of प्रोटोजेनी. कैसा होगा, प्रोटोजेनी के बेसिस पे, ठीक। प्रोटोजेनी का मतलब क्या होता है, स्पेशल यहां से बोल रहा है कि जो मेल मैच्योर ईयरली, मेल जो होता है वो पहले मैच्योर, मैच्योर रहता है किसके, स्पेशली फीमेल से, ठीक। पापा पहले डेवलप हो जाएंगे मम्मी से, ठीक। आगे बोल रहा है डेवलपमेंट की बात करें, डेवलपमेंट कैसा होगा, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मिलेगा, जो क्लीवेज होगा वो होमोब्लास्टिक होगा, मतलब बराबर बराबर हिस्से में दो, दो पार्ट बन जाते हैं, यानी एक और एक, one upon two, one upon two के पार्ट में जब बढ़ जाते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, होमोब्लास्टिक बोलते हैं। आगे जो लार्वा होगा वो एम्फीवास्कुलर लार्वा देखने मिलेगा, क्या, एम्फीवास्कुलर लार्वा। तो भैया एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू या आईएमपी इसको भी कर लेना कि एम्फीवास्कुलर लार्वा कहाँ देखने मिलता है, साइफा के अंदर मिलेगा, ठीक। और ये फ्री स्विमिंग करता है, खाली होता अंदर से, इंटीरियर हाफ यानी ऊपर की ओर बॉडी के आधा सरफेस फैजिलेटेड होते हैं और आधा जो एरिया होता है वो कैसा होता है, पोस्टीरियर नॉन फैजिलेटेड, यानी यहाँ पे कोई फैजिला देखने के लिए नहीं मिलता है। आगे बोलता है एक और पाया जाता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ पे हम लोग बोलते हैं स्टोमो गैस्ट्रुला जो होता है, क्या होता है, एम्फी गैस्ट्रुला वास्टुला, और यहाँ पे स्टेबो गैस्ट्रुला जो हमको मिलता है या फिर स्टोरियो गैस्ट्रुला लार्वा मिलता है, ये कहाँ मिलेगा, ये ल्यूकोसोलोनिया के अंतर्गत मिलेगा। तो आईएमपी तो यहाँ से भी बन जाएगा आपका। लेकिन ये भी कैसा करता है, फ्री स्विमिंग, मुक्त प्लावी होता है, ऊपर तैरता रहेगा, ये सॉलिड लार्वा होता है। इनमें ये बोल रहा है क्या, एक्सटर्नल लेयर ऑफ फैजिलेटेड, यदि बाहर के जो लेयर होते हैं वो फैजिलेटेड सेल के बने होते हैं, लेकिन जो इंटरनल मास होता है वो अमीबाइड सेल्स का डिजाइन होता है। कैसा होता है, अमीबाइड सेल का डिजाइन होता है। यहां से हमारा खत्म हुआ पूरा पोरीफेरा का जनरल कैरेक्टर्स हमने डील किया अच्छे तरीके से। अब आपको छोड़े जाते हैं लास्ट पेज की तरफ। देखो लास्ट पेज हमारे पास है सेम सम इंपॉर्टेंट फैक्ट। क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है आप इसको देख लीजिए, कोई ज़्यादा दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक। तो आप इसको ख़त्म कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग हैं नेक्स्ट क्लास में आपके लिए लेके पोरीफेरा के बाद हम लोग स्पेशली अब सिलेंट्रेटा को देखेंगे, ठीक। क्या किसको देखेंगे, सिलेंट्रेटा को देखेंगे। सिलेंट्रेटा के बाद प्लेटाहेलमिन्थीस देखा जाएगा, फिर निमेटोडा देखा जाएगा अच्छे तरीके से। 20 तारीख तक हम कोशिश कर रहे हैं, मतलब स्पेशली चार दिन पाँच पाँच दिनों में आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा नॉन कॉर्डेटा। फिर एक दो दो वीडियो बनेगा कॉर्डेटा का, फिर हम लोग चलेंगे एनिमल फिजियोलॉजी को पढ़ेंगे, क्योंकि पेपर आपका जल्द स्टार्ट होने वाला है। मैंने जितना बोला था कि जितना हेल्प हो सकता है मैं कर सकता हूँ आपके लिए, आप प्रैक्टिस देते रहो। तीन सेट मैंने लगा दिया है, जल्द ही आपको चौथा सेट भी देखने को मिल जाएगा टेस्ट सीरीज का, आप उसको भी कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक। अगले साल हो सकता है कि जो बच्चे 2022 के पेपर देंगे उनके लिए वीडियो मटेरियल, 2023 में जो बच्चे देंगे उनके लिए वीडियो मटेरियल्स एंड बाकी जो एडवांस एमएससी के क्वेश्चंस आते हैं मैं पहले से करा कर रखूँगा, ताकि आपको कम दिनों में ज़्यादा वीडियो मिल पाए और आप अच्छे तरीके से तैयारी कर पाए। तो मिलते हैं, बेस्ट ऑफ लक, आप तैयारी करते रहो। जो भी डाउट्स है कमेंट करते रहना, पूछ रहना इनबॉक्स में जाकर, मैं हेल्प कर देना। ज़्यादा दिक्कत होगा कॉल कर लेना, मेरी टीम या मैं पर्टिकुलर आपको वहाँ पे मैसेज या फिर बाकी जो चीज़ें हैं वो बता दूंगा। तो तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।